hema malini, जिन्हें अक्सर बॉलीवुड की ड्रीम गर्ल कहा जाता है, का भारतीय सिनेमा और उससे आगे का सफर उल्लेखनीय रहा है। यहाँ उनकी जीवन कहानी, फिल्म उद्योग में संघर्ष और उनकी प्रसिद्ध जीवन शैली के बारे में जानेंगे। hema malini का जन्म 16 अक्टूबर 1948 को अम्मानकुड़ी, तमिलनाडु में हुआ था। उन्होंने शुरुआत में भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी जैसे शास्त्रीय नृत्य रूपों में प्रशिक्षण लिया, जो अंततः एक अभिनेत्री के रूप में उनकी पहचान का अभिन्न अंग बन गया। फिल्मों में उनकी एंट्री तुरंत नहीं हुई थी। प्रारंभिक अस्वीकृतियों के बावजूद वह कायम रहीं और उन्नीस में तमिल फिल्म इथु साथियम से अपनी शुरुआत की। उन्होंने 1968 में सपनों का सौदागर से बॉलीवुड में कदम रखा, जहां उनकी प्रतिभा और सुंदरता ने उन्हें जल्द ही एक उभरता हुआ सितारा बना दिया। कई नवागंतुकों की तरह hema malini को भी चुनौतियों का सामना करना पड़ा। प्रतिस्पर्धा कड़ी थी, भूमिकाएं सीमित थीं और खुद को एक अग्रणी अभिनेत्री के रूप में स्थापित करने के लिए न केवल प्रतिभा की आवश्यकता थी बल्कि दृढ़ता और रणनीतिक करियर कदमों की भी आवश्यकता थी। उन्होंने दृढ़ संकल्प के साथ इन चुनौतियों पर काबू पाया और धीरे-धीरे बॉलीवुड में अपनी जगह बनाई। hema malini को सफलता फिल्म जॉनी मेरा नाम से मिली जो 1970 में रिलीज हुई थी, जिसने उन्हें स्टारडम तक पहुंचा दिया। वह अपनी बहुमुखी प्रतिभा के लिए जानी गईं। उन्होंने रोमांटिक और नाटकीय दोनों तरह की भूमिकाएं सहजता से निभाईं। dharmendra के साथ उनकी जोड़ी, जिनसे उन्होंने बाद में शादी की, ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन दोनों जगह प्रतिष्ठित हो गई। अपने अभिनय करियर से परे hema malini का योगदान विभिन्न क्षेत्रों में फैला हुआ है। वह एक निपुण भरतनाट्यम नृत्यांगना हैं और उन्होंने दुनिया भर में बड़े पैमाने पर प्रदर्शन किया है। उनके नृत्य कौशल को अक्सर उनकी फिल्मों में अभिव्यक्ति मिलती थी, जिससे उनके प्रदर्शन में गहराई जुड़ जाती थी। अभिनय के अलावा उन्होंने फिल्म निर्माण और राजनीति में भी कदम रखा है। वह मथुरा निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करने वाली संसद सदस्य रही हैं और सामाजिक और सांस्कृतिक पहल में सक्रिय रूप से शामिल रही हैं। hema malini भारतीय सिनेमा में एक सम्मानित हस्ती बनी हुई हैं, जो अपनी सुंदरता और प्रतिभा के लिए जानी जाती हैं। एक युवा आकांक्षी से एक स्थायी सितारा और सांस्कृतिक प्रतीक बनने तक की उनकी यात्रा कला के प्रति उनके लचीलेपन और जुनून का प्रमाण है।
उनकी जीवन कहानी न केवल बॉलीवुड के ग्लैमर को दर्शाती है, बल्कि प्रतिस्पर्धी उद्योग में सफल होने के लिए आवश्यक दृढ़ संकल्प को भी दर्शाती है। hema malini अपनी सिनेमाई विरासत और समाज और संस्कृति में अपने योगदान के माध्यम से पीढ़ियों को प्रेरित करती रहती हैं। 2004 में hema malini भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गईं और राज्यसभा की सदस्य बन गईं। वह भारतीय शास्त्रीय नृत्य को बढ़ावा देने और महिला सशक्तिकरण का समर्थन करने सहित विभिन्न सामाजिक और सांस्कृतिक गतिविधियों में शामिल रही हैं। भारतीय सिनेमा में hema malini के योगदान को कई पुरस्कारों से मान्यता मिली है, जिनमें 11 फिल्मफेयर नामांकन और एक लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार शामिल हैं। उन्हें भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है। अपने पूरे जीवन में hema malini को चुनौतियों का सामना करना पड़ा है, जिसमें उनके शुरुआती करियर में संघर्ष, व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन में संतुलन बनाना और भारतीय राजनीति की जटिलताओं से निपटना शामिल है। हालांकि उनकी प्रतिभा, लचीलेपन और समर्पण ने उन्हें भारतीय सिनेमा और संस्कृति में एक प्रिय और स्थायी व्यक्ति बना दिया है। और भी फिल्म स्टार के बारे में जानने के लिए हमारे वीडियो देखें और हमारे चैनल HISTORICAL BHARAT को सब्सक्राइब और share करें और हमें सपोर्ट करें।